Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs of 3rd of March 2021. तो गाइज आज है तारीख 3 मार्च 2021। आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। नाउ बढ़ते हैं आगे। और गाइज अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को टेलीग्राम का लिंक दे रखा है, वहां से आप लोग जाकर इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। नाउ अभी तक आपने इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसा रेड कलर का बटन आ रहा होगा नीचे की साइड, सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर लेना ताकि आप कोई भी वीडियो का नोटिफिकेशन मिस ना कर पाओ। नाउ चलिए बढ़ते हैं आगे। यहाँ पर आता है हमारा सबसे पहला आर्टिकल। बात करी गई है सेंट जॉर्जेस ऑर्थोडॉक्स चर्च के बारे में। तो बात करेंगे हम लोग ये चर्च न्यूज़ के अंदर क्यों है, इसके पीछे क्या रीज़न है, कितने टाइम पुराना है, इसकी हिस्ट्री को भी लेकर हम लोग बात करने वाले हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल आपके लिए बन जाता है। तो ये कईयों साल पुराना ये सेंट जॉर्जेस ऑर्थोडॉक्स चर्च है जो कि कहाँ पर है, केरला में एक जगह पड़ती है चेपड़, वहाँ पर ये चर्च आप लोगों को देखने को मिलेगा। अभी ये 2-3 महीने पहले न्यूज़ के अंदर था। क्यों? क्योंकि इस चर्च को तोड़ने की बात करी जा रही थी, तोड़कर जो रास्ता है वहाँ पे नेशनल हाईवे पड़ता है उसको चौड़ा करने की बात करी जा रही थी, यानी कि इस चर्च को डिस्ट्रॉय कर कर रास्ता को चौड़ा करते। लेकिन ऐसा हुआ नहीं क्योंकि एएसआई बीच में आ गया, archaeological survey of India. ASI ने अब यहाँ पर एक रिकग्निशन दे दी, यानी कि एक पहचान दे दी इस चर्च को, बोल दिया है कि यहाँ पर ये एक नेशनल इंपॉर्टेंस के तौर पे ये चर्च जाना जाएगा। अब इसे यहाँ पर आप कह सकते हो पूरा कंट्री में इस चर्च को जाना जाएगा, एक इंपॉर्टेंस दे दी गई है, ठीक है। अब इसके साथ ऐसा कुछ नहीं होगा। क्यों? क्योंकि इसके पीछे बहुत सारा रीज़न है, पढ़ेंगे इसके बारे में। सबसे पहले आप देख पाओगे जो ये चर्च है ये वन ऑफ the rarest है केरला के अंदर, यानी कि केरला में यह एक नायाब चीज़ है, बहुत मुश्किल से ऐसी कोई चीज़ आप लोगों को देखने को मिलेगी। साथ ही साथ इस चर्च के अंदर आपको आर्किटेक्चरल पैटर्न देखने को मिलेंगे, ठीक है। बहुत सारी ब्यूटीफुल म्यूरल पेंटिंग्स हैं। म्यूरल पेंटिंग्स क्या होती हैं ये आप लोग इंडियन आर्ट एंड कल्चर के अंदर पढ़ोगे जब आप उसको बुक को रिव्यू करोगे तो, ठीक है। तो वहाँ पर म्यूरल पेंटिंग्स देखने को मिलती हैं, बहुत ही ब्यूटीफुल पेंटिंग्स हैं वो, लगभग 800 साल पुरानी पेंटिंग्स बताई जाती हैं कि वहाँ पर पाई गई हैं। नाउ बात करें जो चर्च है ये लगभग एडी नाइन फिफ्टी एडी 950 के टाइम का पुराना है, लगभग 1000 साल हो चुके हैं इस चर्च को। तो इसके ऊपर बात करी जा रही है, इतना पुराना चर्च है तो इसको एक इंपॉर्टेंस देनी चाहिए और इसके साथ हम लोग ये डिमोलिशन नहीं कर सकते। अब बात करी गई है यहाँ पर 47 म्यूरल पेंटिंग्स तो देखने को मिली हैं, उसमें से कुछ लोगों की पेंटिंग्स यहाँ पर बताई गई, किन किन के नाम यहाँ पे आप लोगों को बताए गए हैं। आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये चीज़ें इंपॉर्टेंट नहीं है, बट आप लोग चर्च का नाम ज़रूर याद रखना, ओके। अब यहाँ पे अगर हम बात करें तो 47 म्यूरल पेंटिंग्स देखने को मिली हैं, किस किस की? सेंट पॉल की अपनी तलवार के साथ हैं वो, ये वाली पेंटिंग देखने को मिली। साथ ही साथ जीसस क्राइस्ट का जैसे जैसे जन्म हुआ था वो वाली पेंटिंग्स बनी हुई थी। लेजोरस का रिसरेक्शन, उसके बाद जो जूडास हैं उनकी किस देखने को मिली, लास्ट सपर और क्रिस बियरिंग सॉरी यहाँ पर Christ bearing the cross, Adam and Eve eating the forbidden fruit, तो इस टाइप की पेंटिंग्स वहाँ पर देखने को मिल रही हैं। अगर हम बात करें जो ये पेंटिंग्स हैं ये एक मिक्सचर है पर्शियन और केरला म्यूरल आर्ट स्टाइल का, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है हम लोग ये जो स्टाइल है पर्शिया से लेकर आए थे, तो इन चीज़ों का मिक्सचर आपको देखने को मिलेगा इन पेंटिंग्स के अंदर। तो इंपॉर्टेंट आर्टिकल हो गया है हमारा ये समाप्त। आते हैं सेकंड आर्टिकल की तरफ। अगेन यहाँ पे बात करी गई है एक और बॉडी के बारे में, बात कर रहे हैं हम लोग प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो, जिसको हम लोग पीआईबी भी बोलते हैं। ये जो न्यूज़ है, ये जो पीआईबी की न्यूज़ होती है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है यूपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से, आप सभी लोगों को मालूम होगा। लेकिन ये इस न्यूज़ के अंदर ये पीआईबी कर क्या रहा है, क्योंकि यहाँ पर एक नए प्रिंसिपल डायरेक्टर जनरल आ चुके हैं जो कि पूरी तरह से इसको कंट्रोल करने वाले हैं प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो को, जिनका नाम है जयदीप भटनागर। ठीक है, अब इन्होंने रिस्पॉन्सिबिलिटी ले ली है as a principal director general, ठीक है, किसके, पीआईबी के। ये एक सरकारी वेबसाइट है, आपको जितनी भी इसके अंदर न्यूज़ मिलेगी वो गवर्नमेंट रिलेटेड न्यूज़ मिलेगी, सारी ऑथेंटिक न्यूज़ होती हैं, कोई फेक न्यूज़ वहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलेगी। ये ऐसा मीडिया है जो कि ministry of information and broadcasting Bharat सरकार के अंडर में आता है। उसके बाद ये न्यू दिल्ली के अंदर है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो इसका बेस है नेशनल मीडिया सेंटर, वो न्यू दिल्ली के अंदर है। इसको एस्टेब्लिश करा गया था 1999 में, 1919 में हमने इसको बनाया था अंडर दी ब्रिटिश गवर्नमेंट। उसके बाद 2019 में जो पीआईबी है ये आ, इसने इसको हमने सेटअप किया ताकि जो गवर्नमेंट रिलेटेड जितनी भी न्यूज़ है उसके ऊपर चेकिंग करी जाए। ठीक है, फिर उसके बाद ऑलरेडी यहाँ पे क्या होते होने लगा, किसी गवर्नमेंट रिलेटेड जितनी भी न्यूज़ है वो इस वेबसाइट पे पोस्ट हो जाती हैं। ओके, नाउ आते हैं हम लोग नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। वहाँ पे सिर्फ एक पर्सनैलिटी का नाम है जो कि एज अ प्रिंसिपल डायरेक्टर अब वहाँ पे सर्व करने वाले हैं, जो अभी हमने आर्टिकल कवर किया है। आते हैं थर्ड आर्टिकल की तरफ। बात करी गई है पॉम्पी के बारे में। तो ये पॉम्पी काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ के अंदर रहता है, ये इटली के अंदर ये पॉम्पी पड़ता है। ठीक है, पॉम्पी यहाँ पे बोलेंगे, पॉम्पाए बहुत सारे लोग बोलते हैं, जो भी आप प्रोनाउंसिएशन आपको बेटर लगे। ठीक है, मुझे नहीं लगता कि आप क्या बोलते होगे, मुझे खुद नहीं मालूम, मुझे लग रहा है कि शायद मैं ही गलत प्रोनाउंस कर रहा हूँ। ठीक है, आप लोग देख सकते हो इसको। तो सबसे पहली बात अगर हम बात करें जो आर्कियोलॉजिस्ट हैं, ये लोग वर्क कर रहे थे पॉम्पी में और उसके बाद इन्होंने अनाउंस कर दिया है एक डिस्कवरी सेरेमोनियल शैरियट की। तो देखो पहले मैं आपको बताऊं, जो पॉम्पी एक जगह पड़ती है इटली के अंदर। अब ये जो जगह है यहाँ पे क्या हुआ था, जो ज्वालामुखी, एक ज्वालामुखी फटा था जिसका नाम है माउंट मेंट माउंट वेसुवियस। तो ये फट गया था और ये पूरी का पूरा जो टाउन है ये पूरा का पूरा राख के अंदर दब गया था। नाउ अब जो आर्कियोलॉजिस्ट हैं जो कि खोदाई उदाई करके खोज करते हैं नई नई चीज़ों की, ठीक है, तो इन लोगों ने आप क्या कह सकते हो वर्क किया यहाँ पर पॉम्पी पे और एक डिस्कवरी कर ली। वहाँ पे इन्हें एक चीज़ मिल गई सेरेमोनियल शैरियट के। शैरियट किसे कहते हैं आप लोगों को मालूम होगा, जैसे रथ होता है ना, बेसिकली उसी को यहाँ पर बोला जाता है। तो सेरेमोनियल शैरियट देखने को मिला है कहाँ पर, इटली के पॉम्पाई में। और अगर हम बात करें तो इसके चार पहिए थे, एक आयरन कंपोनेंट है, ब्रॉन्ज और टीन का भी इस्तेमाल करा गया है इस पूरे के पूरे रथ को सजाने में। ठीक है, मिनरलाइज्ड वुड रिमेन्स भी हैं और बहुत सारे ऑर्गेनिक मटेरियल्स भी यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे। तो ये सारी चीज़ें खोज करी गई हैं आर्कियोलॉजिस्ट के द्वारा। ठीक है, तो अगर हम बात करें ये जो शैरियट है इसका इस्तेमाल किया जाता होगा किसके द्वारा, एज अ ट्रांसपोर्ट की तरह इस्तेमाल किया जाता होगा, यानी कि आने जाने के लिए ऑब्वियसली बात है रथ है तो ट्रांसपोर्ट की तरह इस्तेमाल करेंगे। जो रोमन एलाइट्स हैं वहाँ के जो बड़े बड़े आप कह सकते हो रिचर पर्सन हुआ करते थे, थोड़ा हायर लेवल पे पर्सन हुआ करते थे, वही लोग कर, अगर कोई उन्हें सेरेमनी में जाना होता होगा तो ही वो लोग अटेंड करते होंगे, इस रथ के थ्रू वो लोग जाते होंगे। यहाँ पर ये सारी चीज़ें बताई गई हैं। और अगर हम बात करें तो इटली के अंदर ये एक एक्सेप्शनल डिस्कवरी है, इस टाइप की कोई डिस्कवरी पहले नहीं मिली है। अब पोम्पेई के बारे में पढ़ते हैं। जो ये पोम्पी है ये एक रोमन टाउन है, कहाँ पर, इटली के सदर्न एरिया में। और ये टाउन क्या हुआ था, पूरी तरह दब गया था, पूरी तरह दफन हो गया था वॉल्केनिक ऐश में, यानी एक ज्वालामुखी जिसका नाम है माउंट वेसुवियस, ये फट गया था और ये पूरा का पूरा जो टाउन है वो पूरा राख के अंदर दब गया था। ये लगभग बात है 79 सीई की, लगभग 2000 साल पहले की बात यहाँ पर करी जा रही है। और अभी हाल ही में हमने एक आर्टिकल भी कवर किया था जो कि पॉम्पई है, वहाँ पर और भी चीज़ें मिली थी, जैसे कि स्नैक फूड काउंटर हो गया, ठीक है, हॉट ड्रिंक काउंटर हो गया। तो ये सारी चीज़ें ऑलरेडी मिल रही हैं वहाँ पर। ऑब्वियसली बात है खोज चल रही है तो बहुत सारी चीज़ें नई नई तरीके की वहाँ पर देखने को मिल रही हैं हम लोगों को। ओके, नाउ आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। आर्टिकल नंबर फोर, बात करी गई है स्वच्छ सारथी फेलोशिप के बारे में। तो जो office of the principal scientific adviser हैं, इन्होंने क्या करा, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से under its waste to wealth mission इसको लॉन्च करा गया है। अब आप कह सकते हो सरकार ने एक मिशन को लॉन्च किया है वेस्ट टू वेल्थ। अब ये जो इसके अंदर फेलोशिप है, ये एक तरीके से यहाँ पे आप लोग अप्लाई कर सकते हो। कौन कौन अप्लाई कर सकेगा मैं अभी आपको बताऊंगा। तो इसमें क्या होगा कि वेस्ट, जो भी वेस्ट कूड़ा करकट है उसको हम लोग मैनेज करेंगे अच्छी तरीके से, ठीक है, जिससे कि लोगों की हेल्थ अच्छी रहे, क्योंकि आज के टाइम पे गंदगी भी एक बहुत बड़ा रीज़न है लोगों की बीमारी के लिए, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पे बात करें स्वच्छ सारथी फेलोशिप, अब इसके अंदर कौन कौन अप्लाई कर सकता है। सबसे पहले तो जो स्कूल स्टूडेंट्स हैं क्लास नाइन से लेकर ट्वेल्थ तक जो भी पढ़ते हैं वो भी अप्लाई कर सकते हैं। College, universities, institutions, under graduate, post graduate, research students, ये सभी लोग अप्लाई कर सकते हैं। या फिर जो सेल्फ हेल्प ग्रुप्स होते हैं, ठीक है, जो कि एक छोटा मोटा ग्रुप होता है जो कि आपस में ये लोग हेल्प करते रहते हैं एक दूसरे की, तो ये लोग भी अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ जो सैनिटरी वर्कर्स हैं, जो साफ सफाई करने वाले लोग होते हैं, वो भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। लास्ट डेट है इसकी उन्नीस मार्च दो हज़ार इक्कीस अप्लाई करने की। ओके, अप्लाई आप जाकर इसकी वेबसाइट पर कर सकते हो। अगर हम बात करें इस फेलोशिप का मेन मकसद यह है कि जितने भी students, workers, self help group, सबको एक कम्युनिटी में लाकर क्या कर सकें, जो वेस्ट है, कूड़ा करकट है, उसको हम लोग अच्छी तरीके से मैनेज कर सकें, ठीक है। या फिर हम लोग काफ़ी हद तक, जैसे कि अगर कोई अगर कोई कूड़ा ऐसा है जिसको हम लोग रिसाइकल कर सकते हैं, वापस से उसको हम लोग कन्वर्ट करके यूजेबल बना सकते हैं, तो उसको वहाँ पर ले जाया जाएगा। या फिर कोई वेस्ट है जो कि यूज़ नहीं कर सकते, उसे हम वापस से रीयूज़ नहीं कर सकते, तो फिर उसको डंप कर दिया जाएगा, ठीक है। तो यानी कि अच्छी तरीके से हम कूड़ा करकट का मैनेजमेंट करेंगे जिससे कि लोगों की जो वेल्थ है वो भी अच्छी रहे, हेल्थ है वो भी अच्छी रहे। तो waste to wealth mission basically यहाँ पर यह है, जो वेस्ट है उससे हम लोग पैसा जनरेट कर सकें, ठीक है।
यहाँ पे वेल्थ मैन, वेल्थ और हेल्थ दोनों चीज़ें हैं, यहाँ पर आप देख सकते हो, ठीक है। वेस्ट टू वेल्थ मिशन मतलब कि जो भी कूड़ा करकट है उसका हम लोग अच्छी तरीके से मैनेजमेंट करके उसको वापस से रीयूज़ करके उससे पैसा जनरेट करें। तो फिर यहाँ पर यही चीज़ लाई गई है। ये जो मिशन है ये है प्राइम मिनिस्टर का science technology and innovatory advisory council का नवा नेशनल मिशन है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब अगर हम बात करें इस मिशन के अंदर अवार्ड्स भी दिए जाते हैं, तीन कैटेगरी के अंदर अवार्ड्स बांट रखे हैं। कैटेगरी ए जो कि स्कूल स्टूडेंट्स हैं, क्लास नाइन से लेकर ट्वेल्थ तक, उनको ये अवार्ड दिया जाएगा जो भी अच्छे से काम करेगा। कैटेगरी बी के अंदर जो कॉलेज स्टूडेंट्स हो गए, under graduate, post graduate, research students, उनको यहाँ पर वक्त, उनको यहाँ पे आप कह सकते हो एक रिकग्निशन दिया जाएगा। कैटेगरी सी के अंदर आ गए हमारे जो सेल्फ हेल्प ग्रुप्स हैं या फिर कोई साफ सफाई वाले कर्मचारी होते हैं, उन लोगों को भी यहाँ पर, वो लोग भी इसके अंदर हिस्सा ले सकते हैं। ओके, नाउ आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। बात करी गई है नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के बारे में। तो बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट 2013 में लाया गया था। अब ये जो एक्ट है इसके अंदर बदलाव कर रहा है, कौन कर रहा है, वो है नीति आयोग, ठीक है। नीति आयोग इसके अंदर बदलाव कर रहा है। अब क्या बदलाव कर रहा है अभी हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। तो भाई अभी एक पेपर इसका नीति आयोग के द्वारा एक डॉक्यूमेंट लाया गया है इसके लिए, ठीक है। अभी चीज़ों को अप्रूवमेंट नहीं मिला है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे क्या क्या चीज़ें बताई जा रही हैं उसके बारे में हम डिस्कस करते हैं। तो जो नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट है बेसिकली ये है क्या, देखो ये एक बॉडी है जो कि आप लोगों को एक लीगल राइट देती है। जो भी पर्सन है जिनके पास आप कह सकते हो बिलो पॉवर्टी लाइन में आते हैं, जिनके पास पैसा नहीं है या फिर पुअरर पुअरर बैकग्राउंड से बिलोंग करते हैं, तो उन लोगों की हेल्प करता है, ठीक है। कैसे, एक सब्सिडाइज प्राइस पे खाना दिया जाता है, ठीक है। सब्सिडाइज प्राइस मतलब कि गवर्नमेंट जो है एक सपोर्टिव प्राइस पर, यानी कि हर कोई जो है उसको अफोर्ड कर सकता है। जैसे कि आप कह सकते हो ना राशन जिसे कहते हैं, ठीक है, लाइन लगा के राशन लेते हैं ना, उसी तरीके से। तो जैसे तीन किलो चावल, तीन तीन रुपए किलो चावल मिल जाता है, दो रुपये किलो गेहूं मिल जाता है और एक रुपये किलो बाकी अनाज मिल जाते हैं। तो ये एक टारगेटेड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है। अगेन वही राशन वाली काम आ गया, ठीक है। पब, आ, क्या करता है गवर्नमेंट, गवर्नमेंट सरकार से एमएसपी मिनिमम सपोर्ट प्राइस पे वो सारी चीज़ें लेकर इस राशन वाली दुकानों पे भेजी जाती हैं और फिर उसके बाद आप लोगों को ये डिस्ट्रीब्यूट करा जाता है। उसको हम लोग बोलते हैं पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम। ओके, उसके बाद अगर हम बात करें तो ये सेंट्रल इशू प्राइस होता है। भाई सेंटर जो है, केंद्र सरकार है, वही इस प्राइस को बताती है कि किस प्राइस पर इन्हें बेचना है, ठीक है। अब इसके अंदर अगर हम बात करें जो ये नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट है, इसका एक सब सेक्शन है ए, इसके अंदर सेक्शन थ्री का सब सेक्शन ए के बारे में बात करी जा रही है। इसमें पहले बात आई गई, पहले ये बात बताई गई है कौन कौन एलिजिबल होता है, यानी किस किस को खाना मिलेगा इस एक्ट के अंदर। सबसे पहले तो भाई जो प्रायोरिटी हाउस होल्ड्स हैं, ठीक है, उन लोगों को मिल जाएगा जो भी आपके घर में पहले सभी लोगों को कवर करा जाता था, ठीक है, जो मिडिल मैन है या फिर बिलो पॉवर्टी लाइन लोग हैं। उसके बाद और जो परिवार जिनको एक स्कीम के अंदर कवर करे गए हैं उनका नाम है अंत्योदय अन्न योजना, ठीक है, अंत्योदय अन्न योजना ये एक स्कीम है। इसके अंदर अगर कोई फैमिली कवर्ड है तो फिर इसकी भी एक एलिजिबिलिटी है, यानी कि कौन कौन एलिजिबल है। बेसिकली कहने का क्या मतलब है कि किस किस को इस एक्ट के अंडर में फूड मिलता है इतने रुपए में, वो है एक तो जो फैमिली जो कि इस इस स्कीम के अंडर में कवर करी गई हो या फिर जो प्रायोरिटी हाउस होल्ड्स हैं उनको।
लेकिन अब जो हाउस होल्ड है, मैंने जैसा बताया, ये मिडिल मैन भी हो जाते हैं, तो अच्छी खासी कंडीशन होती है, इनकी कंडीशन इतनी बुरी नहीं होती है। तो इनको जो है आप कह सकते हो पाँच किलो फूड ग्रेन मिलता है, पाँच किलो अनाज मिलता है हर महीने। और जो भी इस स्कीम के अंडर में आता है अंत्योदय अन्न योजना, तो इसकी स्कीम के अंदर जो भी फैमिली आती है उसको 35 किलो फूड आप कह सकते हो फूड ग्रेन्स मिलते हैं, अनाज मिलता है हर महीना, बिल्कुल सेम प्राइसेस पे। ओके, यानी कि जो ये स्कीम है इसके अंदर थोड़ा बहुत फ़ायदा हो जाता है लोगों को, क्योंकि वो और ज़्यादा बिलो पॉवर्टी लाइंस के अंडर से बिलोंग करते हैं। नाउ अब यहाँ पे नीति आयोग ने चेंज क्या करा है? नीति आयोग चेंज ये कर रही है, जो रूरल और अर्बन के कवरेज हुआ करता था, रूरल एरिया से पहले ये जो स्कीम है कवर करती थी पिछहत्तर परसेंट लोगों को, लेकिन अब यहाँ पर कम करके पचास प्रतिशत कर दिया जा रहा है, ठीक है, यानी लोगों को अब कम फायदा मिलेगा, कम लोगों को फायदा मिलेगा, ठीक है। ऐसी जो आप कह सकते हो अर्बन वाले एरियाज़ हैं, जो शहर वाले एरियाज़ हैं, वहाँ पर जो पहले साठ प्रतिशत तक कवर किया जाता था ना, वहाँ पर चालीस प्रतिशत तक कवर किया जाएगा। जो नंबर ऑफ बेनिफिशरीज हैं वो कम हो जाएंगे, अब जो है कम लोगों को ये राशन मिला करेगा, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पर यह बात करी गई है। उसके बाद अगर हम बात करें इससे फ़ायदा क्या होगा, इससे फ़ायदा ये होगा सरकार के पास थोड़ा सा पैसा जनरेट हो जाएगा। सरकार कितना रुपया बचा सकती है इससे, तो 47,229 करोड़ रुपए बचा सकती है। और सरकार का ये कहना है कि बाकी सारी डेवलपमेंट के ऊपर ये पैसा लगाया जाएगा। लेकिन अब यहाँ पे कौन-कौन कवर होंगे, तो अब इनको उनके ऊपर ध्यान दिया जाएगा जो कि वाकई में पुअर हैं और जो बिलो पॉवर्टी लाइन से बिलोंग करते हैं, उनको सबसे पहले यहाँ पे कवर करने की बात करी गई है। ओके, आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। बात करी गई है एलपीएआई के बारे में, तो land ports authority of India ये क्या है इसके बारे में बात करेंगे, क्योंकि इसका एक स्थापना दिन दिवस मनाया गया था। तो जो एलपीआई है इसने सेलिब्रेट कराया अपना नवा स्थापना दिवस, कहाँ पर, हेडक्वार्टर, अपने हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली के अंदर। तो ये क्या है बेसिकली इसके बारे में बात कर लेते हैं। ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है जो कि ports authority of India act 2010 के थ्रू बनाई गई थी। उसके बाद इसको बनाया कब गया था, 2012 में इसको पूरी तरह से फाउंड करा गया था। और इसकी जो पेरेंटल मिनिस्ट्री यानी किसके अंडर में ये स्कीम, सॉरी ये किसके अंडर में ये बॉडी आती है, वो है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स। और अब इस बॉडी का काम क्या है, इस बॉडी का काम है जितने भी आपके बॉर्डर इंफ्रास्ट्रक्चर्स हैं, जैसे बॉर्डर इंडिया के बॉर्डर्स होते हैं ना, तो उन बॉर्डर को क्रिएट करना, उन बॉर्डर को बनाना, उनको अपग्रेड करना, उनका मेंटेनेंस करते हुए चलना, उनको इम्प्रूव करना, ठीक है। तो बेसिकली ये काम होता है इस एलपीएआई बॉडी का। आगे बढ़ते हैं, आज का लास्ट आर्टिकल बात करी गई है यहाँ पर एक पर्सनैलिटी के बारे में, यहीं पर ही इस इसी स्लाइड पर इस आर्टिकल को हम लोग खत्म कर देंगे। तो chief of integrated defence staff, ठीक है, ये क्या थे पहले आईडीएफ थे, अब इनका ये क्या बन गए हैं, chairman chief of staff committee, ठीक है। अब क्या होगा, इनके हाथ में कंट्रोल आ चुका है इस चीज़ का। अगर हम बात करें, इनका नाम है वाइस एडमिरल अतुल कुमार जैन। तो इनको अभी यहाँ पे बना दिया गया है, इनके इनको रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दी गई है किसकी, chairman chief of staff committee की, ठीक है। पहले ये आईडीएफ हुआ करते थे, इंटीग्रेटेड डिफेंस स्टाफ के हुआ करते थे। अब यहाँ पर इनको चेयरमैन चीफ बना दिया है पूरे के पूरे स्टाफ कमेटी का। तो ये 2 मार्च 2021 की बात है। तो इनको अब रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दी है, इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी जो जिम्मेदारी है थोड़ी सी और बढ़ा दी गई है। नाउ ये जो सी I S C है वो क्या है, ये इसमें थ्री स्टार रैंक ऑफिसर होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इस चीज़ को याद रखना। तो इसी के साथ हो गया है हमारा आज का डेली करंट अफेयर के वीडियो का एनालिसिस पूरी तरह से समाप्त। I hope आप लोगों को सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। नाउ मिलते हैं आप लोगों से ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में, लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि अगर आप लोगों को इसका लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram link है, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हो। तो मिलेंगे आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day.